गर पिर से हisions सभी का सवागत है। 儿 अज का सब्सक्राइब या फिरसनस्थाहें और उसके संस्थापक बहुत इंपॉर्टेंट हैं बहुत इजी रहता है और बार-बार एक नए क्वेश्चन ज़रूर. यहां से देता है ठीक है देखते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा बाकि के वीडियों जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं अंजुमन अंजुमन है नविन इन्चंधरायका लाहर में अस्थापना हुआ था इसका कविता वर्धनी सभा भाते अंद्धु फ्रिस्टेंध और कासी कि अस्व tutto अली गड़ उत्तरप्रदेश में किये था बर्की हिंदि उद्धानडी प्रतिनिधी सभा का 1884 में प्रयाग इलहाबाद में हुआ था नागरी पचानडी सभा का बहुत इंपोर्टेंट है या 1893 में स्यामसंदर दास, राम नरायन भी सा और स्रीव कुमार सिंग इन लोगों ने मिलके किया था वारांसी में ही इसका हुआ था इसका जो है 1910 में अस्थापना मदन मोहन मालवी के द्वारा प्रयाग यानि की इलहाबाद में दच्षिड भारत हिंदी प्रचार का 1915 में महत्मा गांधी के द्वारा मद्रास यानि चिन्नई में अखिल भारती संगीत परिशत का 1919 में हुआ प्रगति सील लेखक संग इस इंडियन पीपुल थियेटर एसोसियेशन के अस्थापना 1942 में हुई थी और परिमल की जो अस्थापना 1944 में प्रयाग में हुई थी शाहित एकादमी इसका जो संस्थापना 1934 में पंडित जवाहलाल नेहरू ने दिल्ली में किया था संगीत नाटक एकादमी की जो अस्थापना 1903 में डाक्टर राजिंद प्रसाद के द्वारा दिल्ली में हुआ यानि पंडित नहरू और राजिंद प्रसाद दोनों वाला दिल्ली में हुआ साहित एकादमी 1954 पंडित नहरू दिल्ली और संगित नाटक एकादमी 1913 डाक्टर राजंद परसाद दिल्ली में तो यह संगित नाटक पहले हुआ उसके बाद साहित एकादमी हुआ वहाद में साहित एकादमी तीरपन में यह पहले ही हो गया था भारति नाटक विद्याले यह दोनों important है भहुत ज़्यादा मतलब क्योंकि नहरू और राजंद परसाद ने किया था। पहले प्रदान मंत्री और पहले राष्टपति ने भारति नाटक विद्याले का 1969 में इब भले ही उनका जन उज्ञायन में हुआ हुआ ह हिंदिस साही ते परशाद पूरुसोत्तमदास्ट टंधन ने इसके अस्थापना किया था इलहाबाद में टंडन राजरसी राजरसी मुक्त राज़सी तंडन मुक्त विश्वधियालब लहाबाद में तो उसी से याद रख सकता है कि पूर्सोतम-दाष टंडन के द्वारा लहाबाद में कासी सारवयोईनिक सभा पारतिंदोहरिष्चन के द्वारा हुआ वसल , फाउन्डेशन इसमा मतल में मिल्ली मैं ऊश्च ग ग। हुआ ते तनाम कर देवरी में वसल वसल पाउन्डेशन इसमा सभारतिंदोहरि द्वारा लेπα sir और प्रमागुद्वrator ये तो हो गए ह ही तो हो गया कि इसके अलमा त्वोर्ण संस्था उसके संस्था पहां हो G5 ज्यादे नहीं है जो भी है इंपोर्टन्ट है important का मतलब कि सभी important तो है इसके अलमा Hindi अब देखते हैं इसी के ताद जो है यह भी देख लेते हैं प्रमुगध्य विधाव पर बनी हिंदी फिल्में यहां से भी कोश्यन पूछा जाता है अलग से देख लेते हैं अलग से देखेंगे यह इसे में पर कितना है सो पन्यास का नाम क्या कुःबर की स़थ कृबर की सथ रचनकार केस आपर साद मिच रहे हैं और इस पर फिल्म हिए नदीया केपारं के तीसारी कस्या है इस प्रеци इसरी कसम नाम के फिल्म बनी थी कहानी उसने कहा था गुलेरी की है उसके जुनapped सफेशेब का ता कहानी यही सच है और यह रजनी गंदान जो फिल्लिम है यही पे आधारी थे तमस ने तिनासाख में बहुत साहनी के द्वारा है और इसका जो फिल्म बना था 1947 आर्थ नाम से कहानी टोबा टेक्सिंग मंटो का है मन्मो मम्मो नाम से फिल्म बनी थी उपन्या जूटा सच यह सपाल का है खामोस पानी खामोस पानी पे खामोस नमक पानी यह फिल्म बना था जूटा सच पर यह भी नेट के सिलेबस में है मलवे का मालिक मोहराकेश का है इस पर फिल्म बनी तो इसका नाम हीना है क्या नाम है हीना और जिंदगी नामा जिंदगी नामा किष्णा सोबती का है और इस पर फिल्म बनी थे ट्रेंटो पाकिस्तान फिल्म बनी थी नेट के सिलेबस में है तो जो जो नेट काट चाट के थोड़ा बनाया जाता है फिच्चर फिर भी लेकिन 70-80% आपको चीजे क्लियर हो जाएंगे कि उपुस्तक में क्या है और भूलेगा भी नहीं क्योंकि फिल्म के रूप में बोलता नहीं उपन्यास पिंजर अमरिता प्रितम का है इस पर जो फिल्म बनी थी गद दूबिधा बिजय दान देथा का है या पहली जो फिल्म बनी थी वह दूबिधा पर बनी थी चरण दास्चोर बिजय नात देथा का यह भी है यह चरण दास्चोर इसमें तो बदलाव नहीं हुआ दूबिधा का भले ही सिर्शक बदल गया पहली चरण दास्चोर चरण द बहुत कहानियों का मना था यह सब इसलिए तो विख्यात हो गई कम लिखा लेगिन विख्यात हुई मनुभंडारी एक खाने नाई जी ना यहां फिचर तो यहां पर यहीं रहें प्रमुक जो रचनाय है विधाय है उन पर हिंदी फिल्म में जो जो बनी है आपको कैसा लगा जोरू बताइए और चैनल को सब्सक्राइब भी किजिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाकि बच्चे वीडियो मलब जो नहीं देख पाएं वह प्लेलिस्ट में जाके एक रमबत तरीके से देख सकते हैं जैन जै भारत